आपने फुटबॉल में तरह तरह के कॉंट्रेक्ट देखिऊंगे लेकिन जिस कॉंट्रेक्ट की बारे में आज मैं आपको बताने वालो वो प्रॉबबली सबसे हटके भी और सबसे फ़नियस्ट भी 1996 में जेवसेप रियाना ने बुंडिस लीगा क्लब अर्मीनिया के लिए साइन किया था ये कॉंट्रेक्ट तीन साल का होने वाला था लेकिन जो एक चीज इस कॉंट्रेक्ट को बाकी सारे कॉंट्रेक्ट से अलग बनाती थी वो थी जेवसेप की एक डिमांड प्लेयर की ये क्लब उसे कॉंट्रेक्ट के हर साल में एक निया घर बनाके देगा और क्लब ने बिना किसी हजीटेशन के इस चीज़ पर एग्री कर दिया वर ट्विस्ट यहां पर आया जब क्लब ने रियाना को कॉंट्रैक्ट के पहले साल के बाद एक लेगो हाउस गिफ्ट करा। असल में उस कॉंट्रैक्ट में ये मेंशन नहीं था कि वो घर किस डैमेंशन का होना चाहिए जिसकी वज़ा से क्लब जैसे अपको एक लेगो हाउस दे रहा था। ये सब कुछ बाद में कोट में गया जहापर प्लेयर को थोड़ी बहुती कॉंपनसेशन भी मिरें लेकिन स्टिल उसके वो तीन घर के सपने तो सपनी रहे गए। फुटबोल से रिलेटेड ऐसी और फ़न वीडियो के लिए मेक शूर यू सब्सक्राइब